नमस्कार साथियों, मैं krishna राज सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel education portal krishna। आज हम लोग इस वीडियो की मदद से इस बात की जानकारी प्राप्त करने वाले हैं कि जो बिहार में शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया सातवें चरण की प्रारंभ होगी 2022 में, वह किस नियमावली के तहत संपन्न होगी, या तो फिर वह 2012 के तहत संपादित होगी वह नियोजन प्रक्रिया, या तो फिर वह 2020 में यानी कि 2012 नियमावली में जो संशोधन होकर के 2020 में बनी थी नियमावली, तो उससे संपन्न होगी, या तो फिर इन दोनों नियमावली को छोड़ करके एक नए नियमावली के तहत बहाली प्रक्रिया को पूरी की जाएगी। बिहार पंचायत प्रारंभिक शिक्षक संघ नियोजन एवं सेवा शर्त 2012, जिसमें उस नियमावली में मेधा अंक के बारे में क्या दर्शाया गया था उस पर विशेष रूप से चर्चा करेंगे। उसके बाद 2020 में फिर उस मेधा अंक को दर्शाने में, उस मेधा अंक को बनाने में क्या संशोधन किया गया उसकी भी चर्चा करेंगे। इसके बाद 2022 में क्या शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया में यानी कि जो नियमावली बनेगी उसमें क्या सुधार किया जाएगा उसकी भी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग संक्षेप में ही बात करते हैं मेधा अंक के बारे में, जो 2012 के तहत बिहार पंचायत प्रारंभिक शिक्षक नियोजन एवं सेवा शर्त नियमावली के तहत जो छठे चरण की प्रक्रिया चल रही है और अभी वर्तमान में भी जो अंतिम चरण है उसमें भी वही नियमावली अपनाई गई है। तो उसमें जो मेधा अंक निकालने का प्रोसेस था, तरीका था, वह इस प्रकार से था। मैट्रिक का जो पूर्णांक है उसका प्रतिशत निकाला गया था, उसके बाद इंटर का कुल अंकों का प्रतिशत, फिर ट्रेनिंग के कुल अंकों का प्रतिशत और तीनों के प्रतिशत अंकों को जोड़ करके तीन से भाग दिया गया था। उसके बाद मेधा अंक में जो टेट का यानी कि टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी शिक्षक पात्रता परीक्षा का जो अंक था उसका वेटेज दिया जाता था। और 2014 में या तो फिर उस समय जो बहाली हुई थी, कुछ ऐसे भी अभ्यर्थी था जिन्होंने ट्रेनिंग नहीं किया, उसके बावजूद भी उसकी नियुक्ति हुई थी, तो उसका मेधा अंक मैट्रिक और इंटर का जो प्रतिशत था उसे जोड़ करके दो से भाग दे करके और टेट का जो वेटेज अंक है उसको जोड़ा जाता था। तो टेट का वेटेज अंक आप समझ लीजिए, आपको ज़रूर जानकारी होगी इस बात की कि यदि 55 से 70 प्रतिशत टेट में मार्क्स आया हो तो उसमें दो अंक का वेटेज अंक दिया जाता था, मेधा अंक में डायरेक्टली जुड़ जाता था। 70 से यदि आप 80 लाए हो, 70 से 80 प्रतिशत है, तो वैसी स्थिति में चार अंक का वेटेज दिया गया था। फिर 80 से 90 है प्रतिशत तो उसमें छः अंक का, और 90 से 100 प्रतिशत यदि आप अंक लाए हो तो वैसी स्थिति में 10 प्रतिशत का वेटेज दिया जाता था। तो अब हम लोग 2020 की नियमावली को देख लेते हैं। 2012 में जो नियमावली बनी थी उसमें कुछ संशोधन किया गया और उसका जो मेधा अंक निकाला जाता था 2020 की नियमावली के तहत बिहार पंचायत प्रारंभिक विद्यालय नियुक्ति, प्रोन्नति, स्थानांतरण, अनुशासनिक कार्रवाई एवं सेवा शर्त के तहत जो नियमावली बनाई गई थी उसमें टेट का जो वेटेज अंक दिया जाता था उसको हटा दिया गया और प्रोसेस को सेम रखा गया। सारी नियमावली को पूर्ववत रखी गई, सिर्फ उसका जो टेट का वेटेज अंक था उसको हटाया गया, यानी कि मैट्रिक का प्रतिशत, इंटर का प्रतिशत, ट्रेनिंग का प्रतिशत और तीनों के प्रतिशत अंकों को जोड़ करके तीन से भाग दिया गया था। तो यह तो हम वन टू फाइव की चर्चा किए। यदि सिक्स टू एट की चर्चा की जाए तो सेम उसी तरह से 2012 से आते हैं। ग्रेजुएशन का प्रतिशत यानी कुल अंकों का, जिसमें जो सब्सिडरी विषय है, अतिरिक्त विषय था, उन सभी अंकों का जोड़ करके और कुल पूर्णांक से भाग दे दिया जाता था और वह जो परसेंटेज है उसका परसेंटेज यानी स्नातक का परसेंटेज, उसके बाद ट्रेनिंग का परसेंटेज दोनों जोड़ करके दो से भाग दिया जाता था, तब वह मेधा अंक निकाला जाता था। और जो सी टेट की बात कही जाए या टेट की बात कही जाए, बी टेट की, तो सेम उसी प्रकार से वहाँ भी वेटेज दिया जाता था। और वहाँ पे कुछ कंडीशन रखा गया था कि जो भूतपूर्व सैनिकों की विधवा को, यानी भूतपूर्व सैनिक के जो विधवा है उससे रिलेटेड है भूत सैनिक सेवा से, तो उसे 10 अंक का वेटेज दिया जाता था। तो कुल टोटल जो मेधा अंक बनता था उधर परसेंटेज जोड़ करके टेट का वेटेज दे करके, उसके बावजूद भी 10% का उसे वेटेज दिया जाता था। वह पुराना तौर तरीका था। 2020 में फिर उसी प्रकार से संशोधन किया, सिक्स टू एट के लिए हटा दिया गया, जो वेटेज अंक दिया जाता था टेट का उसे हटाया गया। तो अब प्रश्न यहाँ से हम लोग प्रारंभ करते हैं। प्रश्न यह उठता है, बनता है कि 2012 हो या तो 2020 हो, वहाँ तक तो फॉर्म का जो लेने का तरीका था, फॉर्म अप्लाई करने का जो प्रोसेस था विद्यार्थियों के द्वारा और नियोजन इकाई का जो फॉर्म लेने का प्रोसेस था, वह दोनों के लिए जटिलता हो रही थी। एक एक अभ्यर्थी सौ सौ जगहों पे जाकर के फॉर्म को अप्लाई करते थे, हैंड टू हैंड देते थे, यानी कि ऑनलाइन या तो फिर फॉर्म एक ही जगह से गिराने की प्रक्रिया नहीं थी। और उस नियोजन इकाई में जो जनप्रतिनिधि थे, पंचायत स्तर वन टू फाइव के जनप्रतिनिधि मुखिया की जिम्मेवारी होती थी, उसके बाद सिक्स टू एट के लिए प्रमुख की जिम्मेवारी बनती थी जनप्रतिनिधियों की। उस नियोजन में सारी क्रियाकलाप जो भी संपन्न कराई जाती थी उन जनप्रतिनिधियों के द्वारा कराई जाती थी।
तो 2022 में जो सातवां चरण शिक्षक बहाली प्रारंभ होगी तो उसमें स्पष्ट रूप से पूर्व से ही घोषणा की जा चुकी है कि दो बदलाव तो जरूर होने हैं। पहला बदलाव कि केंद्रीयकृत यानी कि सेंट्रलाइज तरीके से अभ्यर्थियों द्वारा एक ही जगह से फॉर्म लिया जाएगा और उस फॉर्म के तहत कुछ प्रमुख बिंदुओं पर चर्चा की जाएगी, ऑप्शन दिया जाएगा और आप जिस नियोजन इकाई में आपकी पहली चॉइस है उस ऑप्शन के तहत आपका सिलेक्शन होगा। तो यह तो हुआ कि जो परेशानी होती थी विद्यार्थियों को, वह परेशानी से वह बच सकते हैं। उसके बाद दूसरा था कि जो जनप्रतिनिधि की भागीदारी थी, जनप्रतिनिधित्व का जो काउंसलिंग प्रक्रिया में प्रभुत्व था, उसको हटाया गया। अब जनप्रतिनिधियों की वहाँ पे कोई भागीदारी नहीं रहेगी। तो जब सेंट्रलाइज तरीके से फॉर्म अप्लाई किया जाएगा तो वहाँ पे बोर्ड बैठ करके जो भी मेधा अंक बनता है, जिसका मेधा अंक बनता है, तो इस प्रकार से जितने अभ्यर्थियों का ऑनलाइन आवेदन जाएगा तो लगभग सभी अभ्यर्थियों का निश्चित रूप से काउंसलिंग होगी और वह एक अच्छे और सुयोग्य शिक्षक बनेंगे। तो 2022 में मुख्य रूप से यही बदलाव संभवतः ज़्यादा परिलक्षित होती है कि इसी बदलाव को किया जाएगा नियमावली में। और जो 2020 की नियमावली है, संभवतः मेरे दृष्टिकोण से अब शिक्षा विभाग की क्या सोच है या तो फिर उसके अनुसार से तो यानी कि उनकी जो मंशा है उसको फिर उजागर यहाँ पे करना मेरे लिए मुश्किल की बात है, लेकिन एक अनुमान के तहत एक संभावनाएं जताई जाए, संभावनाएं बताई जाए, तो ऐसा प्रतीत होता है कि वह जो दो बदलाव जनप्रतिनिधि और ऑनलाइन के तरीके से, ऑनलाइन के ज़रिए से केंद्रीयकृत तरीके से जो फॉर्म लिया जाएगा, वही दो बदलाव होने की ज़्यादा उम्मीद बनती है। और 2020 में जो नियमावली बनाई गई है, इसमें सारी प्रक्रियाएं जो इंक्लूड की गई है उस नियमावली में, उसी प्रक्रिया के तहत संभवतः 2022 का जो सातवां चरण शिक्षक नियोजन प्रक्रिया चलेगी उसी के आधार पर होगी। तो निश्चित रूप से इस बात की पूर्णतः लास्ट में कंक्लूजन करें, इसका निष्कर्ष निकालें तो 2012 में नियमावली बनी, 2012 की नियमावली जो छठे चरण की प्रारंभ प्रक्रिया चली काउंसलिंग की, वहीं तक वह समाप्त होने की संभावनाएं हैं। अब इसको अधिक दूर तक नहीं ढोया जाएगा। 2020 में जो नियमावली बनी है इसमें दो बदलाव होंगे केंद्रीयकृत तरीके से और जनप्रतिनिधियों को दूर किया जाएगा इस नियोजन इकाई से। उसके बाद 2020 में जितनी बातें मेंशन की गई है, जितनी बातें कही गई है उस नियमावली में, उसी के तहत से सातवें चरण की बिहार शिक्षक नियोजन प्रक्रिया प्रारंभ होगी। और उम्मीद है कि 2022 में इसका नोटिफिकेशन, इसकी जो अधिसूचना है वह ज़रूर जारी होगी। और जो अभ्यर्थी बचे हुए हैं सी टेट और बी टेट किए हुए, बी टेट परीक्षा तो होगी ही नहीं, सी टेट परीक्षा के तहत जो अभ्यर्थी आए हैं और बी टेट के जो अभ्यर्थी बचे हुए हैं वह शिक्षक नियोजन में शामिल होंगे और देश का एक अच्छे और सुयोग्य शिक्षक बनेंगे। बस आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, good bye.